नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. हमारे हिंदू धर्म में पीपल के वृक्ष का बहुत महत्व है और पीपल के पेड़ पर सभी देवी देवताओं का वास भी माना जाता है और कृपा भी मिलती है। तो पीपल के पेड़ का पूजन खास तौर पर शनिवार के दिन करने से शनि, राहु और केतु के तमाम परेशानियों से निजात मिल जाती है। माना जाता है कि शनिवार के दिन अगर आप पीपल के पेड़ में जल अर्पित करते हैं तो शनिदेव शांत हो जाते हैं और शुभ फल देते हैं और शुभ फल समाप्त होता है। पीपल के पेड़ की अगर परिक्रमा किए जाते हैं तो यकीनन इसके लाभ तो हैं ही। पीपल के पत्ते के उपाय करने से भी धन की वृद्धि होती है, भाग्य में वृद्धि होती है। तो चलिए हम आपको बताएंगे शनिदेव की कृपा पाने के लिए क्या करें। सबसे पहली बात तो वैसे भी पीपल का पेड़ का हमारे यहाँ तो बहुत महत्व है। अब आप चलिए आपको एक उपाय बताते हैं। शनिवार के दिन एक पीपल का हरे रंग का सुंदर सा पत्ता ले लें। अब इस पत्ते को गंगा जल से धो लें। अब पानी में थोड़ा सा हल्दी डालकर गाढ़ा सा पेस्ट बना लें। अपने दाहिने हाथ यानी राइट हैंड की रिंग फिंगर से इस घोल को लेकर पीपल के पत्ते पर लिखिए रिंग, और फिर इस पत्ते पर धूप दीप दिखाकर अपने पूजा स्थान पर रखें और उसके बाद अपने पर्स में या तिजोरी में रख लें। पत्ता मोड़िएगा मत, छोटा सा ही पत्ता लीजिएगा पर समूचा रहे। और हर शनिवार के दिन इसे बदलना है। पुराना वाला पत्ता कहीं मंदिर में ले जाकर अर्पित कर दें और फिर से नया पत्ता बना लें। धीरे धीरे जीवन में जो धन की परेशानी है वो दूर होने लगेगी। शनिवार के दिन अगर आप पीपल के पेड़ में जल अर्पित करते हैं तो शनि, राहु, केतु की समस्या तो दूर होती ही है, पितृदोष भी समाप्त हो जाता है। करेंगे क्या, एक पीतल का या स्टील का लोटा ले लें, उसमें जल लें, प्लेन वाटर, और उसमें थोड़ा सा दूध डालें, थोड़ी सी शक्कर डालें और ले जाकर पीपल के वृक्ष के नीचे अर्पित करें। फिर सात परिक्रमा करें और वहीं पर आप अगर पीपल के नीचे कहीं शिवलिंग है तो सबसे सर्वश्रेष्ठ है शिवलिंग की भी पूजा करना। वैसे अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, पीपल के वृक्ष की पूजा करें, जल अर्पित करें और फिर ये जो, ये जो आपने यहाँ पर जल अर्पित किया है थोड़ी से अपनी आंखों में लगाएं और बोलें पितृदेवताय नमः, पितृदेवताय नमः, ऐसा चार बार बोलिए। यकीन मानिए पितृदोष, राहु, केतु, शनि का दोष भी समाप्त हो जाता है। वैसे तो शनिवार के दिन हमेशा ही अगर आप शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं, जैसा हमने कहा अगर पीपल के वृक्ष के नीचे शिवलिंग है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप शिवालय में जाकर जल अर्पित करते हैं, नमः शिवाय का जप करते हैं, तो यकीन मानिए अगर आप पुरुष हैं तो दंडवत नमस्कार करें शिव जी को, आप महिला हैं तो दंडवत नमस्कार नहीं करेंगी, क्योंकि महिलाओं को ऐसा नहीं करना चाहिए। यकीन मानिए जीवन से तमाम तरह की परेशानी दूर होकर भाग्य के अवरोध समाप्त होकर आपका भाग्य में वृद्धि होता है। ये तो थी हमने कहा जैसे कि शिव जी पर, शिवलिंग पर या पीपल के नीचे जल अर्पित करने से क्या होता है। लेकिन अगर आप शनि की साढ़े साती ढैया से परेशान हैं, राहु की दशा महादशा घेरे हुए है या फिर पितृदोष जीवन में सता रहा है, तब ऐसे में पीपल के वृक्ष के नीचे शाम के समय शनिवार के दिन सरसों के तेल का दिया जलाइए और पास में कहीं हनुमान जी का मंदिर है तो वहाँ जाकर हनुमान जी के सामने खड़े होकर एक बार हनुमान चालीसा जरूर पढ़ें। ऐसा करने से जीवन में ज्ञात अज्ञात बाधाएं समाप्त होती है और हनुमान जी के भक्तों को वैसे भी शनिदेव परेशान नहीं करते हैं। संभव हो तो कुत्तों को रोटी दें, थोड़ा सा तेल लगाकर, सरसों का तेल ज़्यादा मत लगाइएगा, एक दो बूंद। ऐसा करने से भी राहु केतु की समस्या खत्म हो जाती है। अगर किसी भूखे को भोजन कराते हैं शनिवार के दिन तो यकीन मानिए इससे बड़ा तप और दान कोई भी नहीं है। बहुत सिंपल उपाय है, आप करके जीवन को सुखमय बना सकते हैं और शिव जी की कृपा बहुत आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। वैसे तो हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए आपको एक उपाय जरूर करना चाहिए शनिवार के दिन। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए मन और विचार पूरी तरह से शुद्ध और सात्विक रखें और किसी भी अधर्म वाले काम को करने से बचिए। ईमानदार रहिए और रिश्तों को पूरी तरह से आप उन्हें समय भी दें और उनके प्रति इज्जत भी रखें। अगर जीवन में धन की परेशानी है, बीमारियों से परेशान हैं, तब ऐसे में शनिवार के दिन यह उपाय जरूर करें। करेंगे क्या? ब्रह्म मुहूर्त में उठिए, नहा धोकर पीपल के ग्यारह पत्ते हरे रंग के देखकर तोड़कर ले आइए और ये पत्ता ध्यान रहे एकदम साफ सुथरा हो, सुंदर हो, कटा फटा हुआ और खंडित ना हो, यानी खंडित ना हो। अब ग्यारह पत्ते को अच्छे से गंगा जल से शुद्ध कर लें। कुमकुम या फिर अष्टगंध या चंदन, अगर तीनों है तो बहुत अच्छा, तीनों को मिला लें। अब इन पत्तों पर श्री राम लिखिए और श्री राम लिखते समय हनुमान चालीसा का पाठ करते रहें। इसके बाद इन सभी को मौली धागा के सहारे एक एक पत्ते को बांधकर माला बना लें। अब इस माले को ले जाकर हनुमान जी को पहना दें।
यकीन मानिए, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा और हनुमान जी की कृपा से धन की समस्या, शत्रु बाधा, बीमारियों से परेशानी जो थी, सभी समाप्त हो जाएंगे। हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे। धन्यवाद।